नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं medicine king. फ्रेंड्स, आज हम बायोसिट्राल सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। बायोसिट्राल किन किन पेशेंट को लेना चाहिए, कौन सी कंडीशन में हमें इस सिरप का इस्तेमाल करना है, उसके बारे में आज पूरी जानकारी लेंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप एडवेंचर वीडियो देखना पसंद करते हैं, जैसे कि धार्मिक स्थल या पब्लिक प्लेस, या आप ऐसी वीडियो देखना पसंद करते हैं, मैं दिन में क्या करता हूँ, हमारा गांव कैसा है, उसके उस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं, तो हमारे नए चैनल Bundeli vlogs को करिएगा सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन दबाइएगा, क्योंकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। और दोस्तों, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं हम बायोसिट्राल सिरप के बारे में, इसके इस्तेमाल और साइड इफ़ेक्ट और इसके डोजेस क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं इस्तेमाल के बारे में। तो मैं बता दूं, सबसे पहले ये यूटीआई इन्फेक्शन के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। तो मैं कुछ इसके आपको सिम्टम बता देता हूं इस गर्मी में, और जिन जिन को ये पेशेंट्स को ये इन्फेक्शन होती है, ये समस्याएं होती है। तो फ्रेंड्स, ये सिर्फ उन पेशेंट्स के लिए है जिनको गर्मियों में बहुत ज़्यादा जलन होती है, पेशाब में पेशाब जाते हैं बहुत ज़्यादा जलन होती है, पेट में जलन होती है, बार-बार पेशाब लगता है, पेशाब में खून आता है। तो दोस्तों, इस गर्मी की वजह से ये इन्फेक्शंस आपको होते हैं। दोस्तों, इसका मेन रीज़न मैं बता देता हूँ, अगर आप पानी कम पीते हैं, मतलब दिन में आपने एक गिलास या दो गिलास पिया और अब बहुत ज़्यादा धूप है या 45 के डिग्री टेम्परेचर है या 40 है, तो दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम ज़रूर होगी। तो दोस्तों, अगर आप बाथरूम जाएंगे या शाम को जाएंगे, एक टाइम जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा जलन होगी वॉशरूम यूरिन करते समय, और या फिर रेडनेस होगी, या पेशाब में जलन हो सकती है, या पेशाब लाल भी आ सकता है। तो इस प्रकार के आपको सिम्टम दिख सकते हैं। दोस्तों, उसी के बारे में हम बात करेंगे, सिरप को किस प्रकार से लेना है और आपकी ये इन्फेक्शन, ये समस्या अगर आपको है तो किस प्रकार से ठीक होगी। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, ये सिम्टम आपको हो सकते हैं, और अगर आपको ये समस्याएं होती हैं जैसे कि पेशाब में जलन या पेशाब का रंग लाल या पीला होना, तो इस कंडीशन दिखती है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है इस सिरप का, अगर आपको ये समस्या होती है। और दोस्तों, मैं बता दूं, कई बारी वॉशरूम जाते समय आपको बूंद बूंद पेशाब आती है, मतलब बार बार जलन होती है, मतलब फिर आप बैठ के बैठ नहीं पाते, पेट में दर्द होता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जलन होती है, इस प्रकार की कंडीशन दिखती है, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। आप एक गिलास पानी लें और सुबह या तीन टाइम दस दस एम एल एक गिलास पानी में डाल लें और तीन टाइम लें। और जिनको ये कम समस्या है तो वो तीन टाइम ले, मतलब दो टाइम ले सकते हैं। जिनको ज़्यादा समस्या है तो इस सिरप के साथ नॉरफ्लोक्सासिन टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम। जिनको वॉशरूम पेशाब लाल आता है या पीला रंग होता है, बहुत ज़्यादा जलन होती है, तो नॉरफ्लोक्सासिन और ओफ्लोक्सासिन या दोनों में से एक टैबलेट नॉरफ्लोक्सासिन मैं आपको अवॉइड करूँगा दोस्तों, या फिर हाँ दोस्तों नॉरफ्लोक्सासिन ही ले, और उसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है। <clears throat> ओफ्लोक्सासिन ना लें उस टाइम पर, और साथ में इस सिरप का इस्तेमाल करें।
तो दोस्तों मैं बता देता हूँ इसकी कंपनी क्या है और इसका कंटेंट क्या है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बायोजन इस प्रोडक्ट को बनाती है, छिहत्तर रुपये इसका एमआरपी है और 100 एमएल की ये पैकिंग में आता है। तो भाई यहाँ पर कंटेंट के बारे में हम बात करेंगे, डिसोडियम हाइड्रोजन सिट्रेट सिरप जो कि इसका कंटेंट है दोस्तों। <clears throat> अगर आपको ये मार्केट में सिरप नहीं मिलता तो आप इसकी जगह ले सकते हैं सिट्राल का सिरप, या बहुत सी कंपनीज़ के आते हैं उस मतलब यही सेम कंटेंट का आप सिरप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थे इसके इस्तेमाल और कैसे इस्तेमाल करना है मैंने बताया, सुबह शाम या तीन टाइम आपके इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों मैं बताना चाहूँगा बिना डॉक्टर की कोई भी दवा या सिरप का इस्तेमाल ना करें, ना इंजेक्शन का। ये सिरप मैं आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा है आपको, अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।